सर, आपका बहुत स्वागत है TV9 भारतवर्ष पर। मैं आपसे केजरीवाल के के अरविंद केजरीवाल के गिरफ्तारी को जो चुनौती दी गई थी दिल्ली हाईकोर्ट में और जिसको खारिज करते हुए कोर्ट ने कहा है कि नहीं, गिरफ्तारी सही है, इस पर आपका पहला रिएक्शन जानना चाहता हूं सर।
मेरा रिएक्शन जो है बिल्कुल ऑन एंटिसिपेटेड लाइंस है। देखिए, ये जो आज दिल्ली हाई कोर्ट में इन्होंने गिरफ्तारी को चैलेंज किया था, उन्होंने चैलेंज किया था section 19 of prevention of money laundering act के तहत, वहां पे सेक्शन चैलेंज किया था। ये बेल एप्लीकेशन नहीं थी या बेल देने की थी, ये लीगैलिटी ऑफ अरेस्ट पे थी।
हम्म।
और कोर्ट ने बड़े सही तरीके से कहा और बहुत मैं समझता हूं स्पष्ट तरीके से कहा कि केजरीवाल जी की जो इन्वॉल्वमेंट है उनकी पर्सनल कैपेसिटी में है, क्योंकि वो जो एक्साइज पॉलिसी बनी थी 2021 में उनका डायरेक्ट पार्टिसिपेशन है और एज चीफ मिनिस्टर भी है और एज आम आदमी पार्टी कन्वीनर भी है। उन्होंने एज आम आदमी पार्टी कन्वीनर उन्होंने किकबैक्स डिमांड किए और अप्रूवर्स की एविडेंस है जो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने कोर्ट के सामने रखी है कि इंडिविजुअली क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी इन्होंने की, इन्होंने एज चीफ मिनिस्टर इन्वॉल्वमेंट है, as Aam Aadmi party convener involvement है, और जो प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है वो वहां से लेके वो गोवा के चुनाव तक पहुंच गए हैं। अभी इन्होंने सवाल उठाया कि जो अप्रूवर की स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड की गई है वो ठीक तरीके से नहीं हुई, तो जज साहिबा ने यह भी कहा कि ये जो ये जो कानून है 100 वर्ष पुराना है, कोई एक साल पुराना कानून नहीं है।
हम्म हम्म
और जो कोर्ट ने अप्रूवर की स्टेटमेंट रिकॉर्ड की है ये किसी एजेंसी ने नहीं की है। और दूसरा, ये जो उनकी इन्वॉल्वमेंट है ये बिल्कुल साबित होती है, अरेस्ट बिल्कुल सही तरीके से हुआ है। Petitioner has been arrested in money laundering case and court has to examine his arrest and remand as per law irrespective of timing of election.
लेकिन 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 हरदीप जी, हरदीप जी, इसी फैसले के तुरंत बाद, हरदीप जी, इसी फैसले के तुरंत बाद आम आदमी पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक बहुत बड़ा एलिगेशन लगाया है।
ये कह रहे थे क्योंकि चुनाव हो रहा है इसलिए, चुनाव हो बेशक हो रहा हो, पर आप इसमें आपको इम्यूनिटी नहीं मिलती।
उन्होंने कहा है कि ये आम आदमी पार्टी और केजरीवाल को खत्म करने का सबसे बड़ा षड्यंत्र है।
देखिए, आम आदमी पार्टी कोई भी एलिगेशन लगाना चाहे बड़ी खुशी से लगा सकती है, उसको कोर्ट भी एग्जामिन करेंगे और जो जनता की अदालत है, the court of public opinion है, वहां पे भी ये एलिगेशंस एग्जामिन होंगी। अब क्या इसकी, what is the political background? 2011 में अन्ना हजारे जी ने करप्शन के खिलाफ एक आंदोलन चलाया जिसमें केजरीवाल जी भी शामिल हुए। उन्होंने कहा कि हमारा आंदोलन करप्शन के खिलाफ है। उस समय सत्ता में कौन थे? कांग्रेस पार्टी थी। और 11-12 साल बाद 2011 में हुआ, अभी फिर रामलीला मैदान में एक I full stop N full stop D full stop I full stop A Ghamandiya alliance की एक पॉलिटिकल मीटिंग हुई। वहां पे जिनके खिलाफ ये करप्शन का आंदोलन चला रहे थे वहां उनसे गले मिल गए। और कोई किसी को किसी राजनीतिक दल के साथ जो विरोध होता है, पॉलिटिकल ऑपोजिशन आती है, कोई किसी को खत्म नहीं कर रहा।
हम्म।
अगर आपके खुद के एक्शंस ऐसे हैं, आपने 2011 में कहा था कि हम दारू के खिलाफ है, फिर 2021 में जाके पूरे 2011 से लेकर 2021 आपने शराब में इतना बड़ा घोटाला किया जिसमें आप खुद पार्टिसिपेंट थे और वो सब डॉक्यूमेंट हो गया।
हम्म। हम्म।
तो इसमें पॉलिटिकल मोटिवेशन तो है ही नहीं। This is a criminal case और the proceeds of crime in that case वो चलते चलते गोवा के चुनाव तक पहुंच गए।
हम्म।
तो इसका केजरीवाल जी को जवाब देना होगा। अभी अगर वो सुप्रीम कोर्ट में अपील में जाएंगे या कोर्ट के सामने आज जो हुआ, अभी जजमेंट जो आज जज साहिबा की है वो मैं लगता है मुझे अगले एक घंटे के अंदर अपलोड हो जाएगी।
तो हरदीप जी, फिर एक आखिरी सवाल। हरदीप जी, ओके, एक आखिरी सवाल। वो गठबंधन जो इंडिया जिसका नाम है, जिसको आप घमंडिया कह रहे हैं, क्या केजरीवाल के इस फैसले के बाद, क्योंकि कोर्ट ने कहा है कि चुनाव के, चुनाव की परवाह किए बिना कोर्ट तथ्यों पर चलता है, संविधान पर चलता है, क्या आपको लगता है कि इसका असर अब न केवल आम आदमी पार्टी बल्कि इन चुनावों में पूरे विपक्षी गठबंधन इंडिया पर भी पड़ेगा?
देखिए, मैं इस पे कर, मैं इस पे कमेंट नहीं कर सकता कि फैक्ट की करप्शन इनमें इंडिया अलायंस में कई ऐसे फैमिली पार्टीज हैं जिनके खिलाफ करप्शन पे कितने चार्जेस हैं, इनमें कई पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिसके लीडर ली, नेता लोग जो हैं आज बेल पे बाहर हैं, अभी भी उनके पास केस केस दर्ज हैं और केस चल रहे हैं।
हाँ।
अब इसका क्या असर होता है, सारे करप्ट लोग या इनमें से, मैं नहीं कह रहा अलायंस में सारे करप्ट हैं, वैसे कई हैं जिनके खिलाफ करप्शन केसेस हैं, वो मिलेंगे, उन अलग जस्ते जाएंगे, नई पार्टी बनाएंगे। ये मेरे लिए इस पे कमेंट करना मुश्किल है।
ठीक है, thank you sir अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए। केंद्रीय मंत्री Hardeep Singh Puri हमारे साथ जुड़े हुए थे। अरविंद केजरीवाल पर दिल्ली हाईकोर्ट का जो फैसला आया उस पर अपनी बात रख रहे थे।